स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का RKR study CTET one YouTube channel पे। आज के इस वीडियो में हम आप सबों के लिए सीटेट स्टेट B.Ed और D.El.Ed से जुड़े एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक को लेकर के आए हैं, जिस टॉपिक का नाम है आपका लिंग, यानी इसे अंग्रेजी में जेंडर कहते हैं। यानी कि जेंडर और लिंग की अगर हम बात करें तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है आपके सभी टीचर एग्जाम के लिए। यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस आपको दिखते हैं बनते हुए, इसलिए इसको करना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए हम लोग इसको बिना किसी देरी किए हुए आज के इस सेशन में इस वीडियो के माध्यम से लिंग और जेंडर के बारे में अध्ययन करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग अगर बात करें आज के इस क्लास में आप क्या सीखेंगे, इस वीडियो के माध्यम से आप क्या सीखेंगे, तो सबसे पहली चीज़ें आप सीखेंगे कि लिंग यानी जेंडर क्या होता है, और इसके बाद आप जानेंगे कि लिंग भेदभाव, रूढ़िवादी अवधारणा या फिर पूर्वाग्रह, यानी कि लिंग को लेकर के, जेंडर को लेकर के जो भेदभाव किया जाता है हमारे समाज में, उसके बारे में भी आप अध्ययन करने वाले हैं आज की इस वीडियो के माध्यम से, ठीक है। तो चलिए बिना किसी देरी के हम लोग शुरुआत करते हैं अपने इस क्लास का और जानते हैं लिंग यानी जेंडर के बारे में। देखिए, जेंडर की अगर परिभाषा की बात करें तो जेंडर दो तरह से परिभाषित किया जा सकता है इसको। एक होता है हमारा बायोलॉजिकल टर्म के हिसाब से, ये एक हमारा जैविक निर्धारक है, यानी कि वो लड़का है, लड़की है, मेल है, फीमेल है, इसका निर्धारण हमारे लिंग के द्वारा ही किया जाता है, जेंडर के द्वारा ही किया जाता है। ये हमारे जैविक निर्धारक हैं, ये जीव विज्ञान के अनुसार, बायोलॉजी के अनुसार, ठीक है। अगर हम लोग मनोविज्ञान के अनुसार इसकी बात करें तो मनोविज्ञान के अनुसार जेंडर हमारा एक सामाजिक संरचना होता है। हमारे सीटेट के एग्जाम में भी कई बार ये क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो वहाँ पर सीटेट ने भी सामाजिक संरचना ही इसके आंसर को माना है, अपने आंसर की में इसकी पुष्टि की थी। तो इस हिसाब से आप पाइए कि जीव विज्ञान के अनुसार अगर आप जेंडर को पढ़ रहे हैं तो वहाँ पर आपके जैविक निर्धारक हैं कि आप मेल हैं अथवा फीमेल हैं, इसका निर्धारण लिंग के द्वारा, जेंडर के द्वारा किया जाता है, ठीक है। और वहाँ पर लिंग का जो आ, स्पेल होता है अंग्रेजी में वो आता है आपका सेक्स, ठीक है, और यहाँ पर आपका जेंडर होगा। तो ये आपके ये होंगे आपके मनोविज्ञान के अनुसार, साइकोलॉजी के अनुसार, ठीक है। तो साइकोलॉजी के अनुसार जो आपका जेंडर है वो एक सामाजिक संरचना होती है। याद रखिएगा इन दोनों चीज़ों को, जो अंतर यहाँ पर थोड़ा सा डिफरेंस है उसको याद रख लीजिएगा। तो हम लोग वैसे कि यहाँ पर पढ़ रहे हैं B A, D El Ed, C TET या फिर टेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो इसके हिसाब से आपके लिए जेंडर का मतलब सामाजिक संरचना होता है। यहाँ से एक नंबर के क्वेश्चन आपको अक्सर मिलते हैं एग्जाम में, तो इसको याद रख लीजिएगा कि जेंडर क्या है, तो जेंडर एक सामाजिक संरचना है। देखिए इसमें क्या होता है कि कोई लड़का है अथवा कोई लड़की है, इसका पता चलता है हमारे लिंग के द्वारा, जेंडर के द्वारा। ये समाज की एक संरचना है और समाज के ये दोनों पार्ट होते हैं। जो भी मनुष्य हैं, चाहे वो मेल हो अथवा फीमेल है, ये सारे क्या हैं, समाज के पार्ट। और हम सभी लोग जानते हैं कि मनुष्य क्या एक सामाजिक प्राणी है। तो समाज की संरचना किसके द्वारा होती है, जेंडर के द्वारा निर्धारित किया जाता है। लिंग भेदभाव की अगर हम बात करें तो लिंग भेदभाव क्या होता है, जो लिंग के आधार पर जो भेदभाव किया जाता है दो लोगों के बीच में, और उसको कहा जाता है लिंग भेदभाव। जेंडर के आधार पर जो भेदभाव किया जाता है उसे कहा जाता है लिंग भेदभाव, ठीक है। जैसे कि काम के आधार पर भेदभाव किया जाता है, जैसे कोई लड़की है जिसको अक्सर आप पाइए कि वो उसको घर में काम दिया जाता है और बाहर का काम है वो लड़के करेंगे। तो ये जो काम का जो विभाजन किया गया है, भेदभाव किया गया है, ये किसके आधार पर किया जा रहा है? ये लिंग के आधार पर किया जा रहा है कि तुम लड़की हो मतलब तुम घर का काम करो, खाना वगैरह बनाओ, तुम लड़के हो तो चलो तुम बाजार से जाकर के सब्जी खरीद के लाओ, इसको दो। तो कहने का मतलब ये जो दो प्रकार के आप यहाँ पर अंतर देख रहे हैं, भेदभाव देख रहे हैं, ये आपके लिंग के आधार पर भेदभाव है। इस तरह के बहुत सारे ऐसे काम हैं जो लड़कों और लड़कियों को उसके लैंगिक भेदभाव के कारण अलग अलग दिए गए हैं, दोनों को अलग करते हैं। जैसे और भी हम बात करें पहनावे की भेदभाव, तो पहनावे के आधार पर जो भेदभाव है, जैसे कि लड़कियाँ हैं तो कान में कुंडल पहनेगी, ठीक है, बाली पहनेगी, वही लड़का है तो उसको ये सब नहीं पहनना है। लड़कियाँ हैं तो कान में वो अपने क्या करेंगे, गले में माला पहनेंगे, कान में बाली पहनेंगे, ये सारे चीज़ दर्शाएगा कि ये एक लड़की है, ठीक है। अगर कोई लड़का इस तरह की हरकतें करता है, वो अपने कान में बाली पहन ले या फिर आ, गला में माला पहन ले, मोती वगैरह, तो लोग उसको हंसते हैं हमारे समाज के अंदर और ये कहते हैं कि ये लड़की जैसा व्यवहार कर रहा है। मतलब क्या है कि ये चीज़ें ऐसा मानते हैं लोग कि कान में बाली और गले में माला, ये सारे चीज़ लड़की के पहनावे हैं, उसके लिए ही इसका निर्माण किया गया है, जो कि कहीं ना कहीं हमारे भेदभाव को दर्शा रहा है, ऐसा कोई सच्चाई नहीं है, ठीक है। ये सारे हमारे लैंगिक भेदभाव हैं। और भी अगर हम बात करें जैसे कि अध्ययन क्षेत्र में भी काफ़ी प्रकार के भेदभाव किए जाते हैं। लड़के हैं तो उसको अच्छे स्कूल में पढ़ाने के लिए भेज दिया जाता है और लड़कियां हैं तो उसको पढ़ाने के लिए अच्छी व्यवस्था नहीं की जाती है, उसको पढ़ाने तक नहीं दिया जाता है। तो इस तरह के भेदभाव आप पाइएगा कि आपके समाज में अक्सर होते रहते हैं और ये सारे प्रकार के जो भेदभाव हैं ये आपके लिंग भेदभाव के अंतर्गत आते हैं, ठीक है, जेंडर भेदभाव के अंतर्गत आते हैं। और भी अगर हम बात करें भेदभाव के संदर्भ में तो लिंग भेदभाव जो है हमारा मेनली दो प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं? मेनली हमारा दो प्रकार के होते हैं। जैसे एक होता है रूढ़िवादी अवधारणा के कारण और दूसरा होता है हमारा पूर्वाग्रह के कारण। लिंग भेदभाव करने का पनपने का दो ही प्रकार की ऐसी धारणा होती है, जिसमें से पहला है आपका रूढ़िवादी अवधारणा और दूसरा आ जाता है आपका पूर्वाग्रह। ये दोनों मिलकर के हमारे लिंग भेदभाव को जन्म देते हैं। जैसे रूढ़िवादी अवधारणा के अंतर्गत क्या आएगी कि इसको समझ लीजिए कि इसमें क्या होता है कि किसी व्यक्ति जो होता है या फिर किसी समुदाय के साथ एक ऐसे बंधन में बांध दिया जाता है उस पूरे समुदाय को, उस पूरे व्यक्ति के समूह को, या फिर उसके बारे में ऐसी पक्की धारणा बना ली जाती है जो सही नहीं हो, उसको रूढ़िवादी अवधारणा या फिर रूढ़िवादी विचारधारा कहते हैं। कि कोई भी ऐसी धारणा, जैसे मान लीजिए आप लड़के हैं, कोई भी लड़का चोरी किया तो उसको वहाँ पर उस पार्टिकुलर लड़के को चोर कह सकते हैं। अब हम लोग ऐसे कह दें कि जितने भी लड़के होते हैं सारे चोर होते हैं, तो ये क्या हुआ कि किसी एक के कारण हम एक ऐसा धारणा बना लिए जो उस पूरे समुदाय के लिए सम्मिलित हो गया, उस पूरे जाति के लिए सम्मिलित हो गया, तो ऐसी अवधारणा रूढ़िवादी अवधारणा कहलाती है, ठीक है। जैसे लड़कियों के बारे में कहा जाता है कि लड़कियां कमज़ोर हैं, हो सकता है कि एक दो लड़कियां हैं जो अपने किसी भी विषय में कमज़ोर होगी, तो ऐसी धारणा बना लेना कि सभी लड़कियां कमज़ोर होती हैं, ये हमारा रूढ़िवादी अवधारणा कहलाएगी। ठीक है, इसके आधार पर कई सारे भेदभाव किए जाते हैं, अनेकों प्रकार के भेदभाव किए जाते हैं और रूढ़िवादी अवधारणा के भी अनेकों प्रकार होते हैं। जैसे जाति के आधार पर किया जाता है, धर्म के आधार पर, लिंग के आधार पर, काम के आधार पर, क्षेत्र के आधार पर, बहुत सारे ऐसे कारक हैं जिस पर हमारे रूढ़िवादी अवधारणा पनपती है और उसके आधार पर रूढ़िवादी अवधारणा किया जाता है। जैसे घर का सारा काम जो है वो लड़कियां करेगी, पुरुष नहीं कर सकते हैं, या फिर घर का बाहर का काम पुरुष ही कर सकते हैं, लड़कियां से ये पॉसिबल नहीं है। ये सारी चीज़ें हमारी रूढ़िवादी अवधारणा के अंतर्गत आती है। आप एक बार घर का काम लड़कों को देकर तो देखिए वो कर पाते हैं अथवा नहीं, उसको वो ज्ञान तो करवाइए कि वो चीज़ें ऐसे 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 करना है, देखिए तो सही कि लड़का भी कर पाएगा या नहीं। तो आप ऐसा करवाते नहीं, हो सकता है कोई ऐसा लड़का हो जो खाना नहीं बना सकता है, तो इसका मतलब ये थोड़ी है कि आप पूरे सारे लड़कों को कहेंगे कि घर का काम वो नहीं कर सकता है। अगर आप ऐसा करते हैं, पक्की धारणा बना लेते हैं पूरे जाति के लिए, पूरी समुदाय के प्रति, तो आपका ऐसा धारणा रूढ़िवादी अवधारणा कहलाती है। ठीक है, ये होता है हमारा रूढ़िवादी अवधारणा। अब ये पूर्वाग्रह क्या होता है इसको भी थोड़ा सा जान लीजिए। हालांकि इन सारे के ऊपर हमने ऑलरेडी एक अच्छा सा कंप्लीट वीडियो बना चुका है रूढ़िवादी अवधारणा, पूर्वाग्रह, जो आपके हमारे चैनल पे मिल जाएंगे। तो पूर्वाग्रह की अगर हम बात करें तो देखिए पूर्वाग्रह में क्या होता है कि हमारी पुरानी अनुभव, पूर्वाग्रह यानी पूर्व का अनुभव, ये हमारा पूर्वाग्रह कहलाती है। जैसे हम किसी भी चीज़ को पहले से कुछ जानते हैं जिसके बारे में और उसी के फिर से उसको हम दोहरा दें तो वो चीज़ें हमारे लिए पूर्वाग्रह कहलाती हैं। ठीक है, जैसे किसी भी व्यक्ति किसी भी वस्तु को बिना देखे, बिना तौले, बिना समझे उसके बारे में सही गलत का कोई भी धारणा कायम कर लेना पूर्वाग्रह कहलाती है। ठीक है, जैसे कि अगर हम बात कर लें कि पूर्वाग्रह के द्वारा किसी भी व्यक्ति के प्रति जो धारणा बनती है वह सही भी हो सकता है, लेकिन आ, सभी जगह पे सही हो ऐसा पॉसिबल नहीं है, गलत भी हो सकता है। जैसे हम यहाँ पर एग्जाम्पल के लिए अनार को लेते हैं। अनार हम सभी लोग जानते हैं कि अनार मीठा होता है और आप लोग अगर पहले खाए होंगे तो आप अपने पुराने अनुभव के आधार पे कह रहे हैं कि सर अनार जो है वह मीठा होता है। चलिए ये आपका कहीं कहीं पे सही भी है कि आप अनार को दूसरे अनार को भी खाइएगा कभी तो वो आपका मीठा लगेगा, तो ये आप देख कर के कह सकते हैं कि अनार है मतलब मीठा लगेगा, तो मीठा लगेगा। तो ये आपका पूर्वाग्रह है कि पुराने अनुभव के आधार पर आप यहाँ पर एक धारणा बना लिए हैं, अब उसके बारे में बातचीत कर रहे हैं, तो यहाँ पर ये चीज़ें आपके लिए सही है। लेकिन वही आपका मतलब अगर दूसरी बातें हम कर दें कि कभी आप अनार को खाएँ और वो अनार आपका खट्टा लगे, हो सकता है आप सपोज कीजिए कि मार्केट में गए और अनार लिए, वो हो सकता है कि अनार अभी उतना वो पका हुआ नहीं है तो वो आपको खट्टा लगेगा, लेकिन अनार को देख करके आपके मन में जो आपकी धारणा बनी हुई थी, अनुभव जो आपका पुराना था कि अनार मतलब फल मीठा रंग नारंगी, और वहाँ पर वो फल भी है रंग नारंगी की जगह पर पीला भी हो सकता है और मीठा की जगह पर यहाँ पर खट्टा लग गया, तो यहाँ पर आप आइए कि आप गलत हो गए। ठीक है, आपकी अवधारणा यहाँ पर जो गलत है वो आपकी गलत हो गई। तो इसलिए कहा गया है कि पूर्वाग्रह यानी कि हमारे अपने पुरानी अनुभव के आधार पर किसी भी चीज़ के प्रति जो धारणा बनाते हैं वह सही भी हो सकता है और वह गलत भी हो सकता है। तो इसी प्रकार से जो पूर्वाग्रह के आधार पर लिंग के प्रति जो भेदभाव किया जाता है लोगों में कि लड़कियां हैं वो बाहर की कामें नहीं कर सकती हैं, लड़के हैं वो घर का काम नहीं कर सकते हैं, तो ये आपका पूर्वाग्रह वहाँ पे गलत हो जाएगी। आप उसको मौका तो एक बार दे करके देखिए, वो बाहर की काम नहीं करेगी तब ना, लड़के घर का काम नहीं कर पाएंगे तभी ना। आप ऐसे किसी एक बच्चे को देख करके, किसी एक लड़के को देख करके अपने अनुभव को वहाँ पर सभी बच्चों के लिए वो सेट कर रहे हैं, तो वो आपका वहाँ पर पूर्वाग्रह होता है, वो चीज़ें वहाँ पर गलत होती है। सेम चीज़ें उसी की तरह जैसे अनार यहाँ पर मीठा था, यहाँ पर खट्टा हो गया, यानी कि आपका अवधारणा यहाँ पे गलत हो जाती है। तो इस तरह से आप पाइएगा कि पूर्वाग्रह और रूढ़िवादी अवधारणा आपके लैंगिक कारक बनते हैं, लैंगिक भेदभाव के कारक बनते हैं। पूर्वाग्रह के प्रकार की बात करें तो ये कई प्रकार के होते हैं, जैसे जाति के आधार पर पूर्वाग्रह किया जाता है, भाषा के आधार पर पूर्वाग्रह किया जाता है, लिंग के आधार पर पूर्वाग्रह किया जाता है, धर्म के आधार पर, उम्र के आधार पर, क्षेत्र के आधार पर। देखिए क्षेत्र के आधार पर पूर्वाग्रह कैसे किया जाता है इसके बारे में थोड़ा सा यहाँ पे बता देता हूँ आपको। जैसे हम सभी लोग अपने इंडिया में क्रिकेट को ज़्यादा देखते हैं, जैसे कि यहाँ पर आपको एक खिलाड़ी दिख रहा होगा, ये बेन स्टोक्स हैं, इंग्लैंड के खिलाड़ी हैं। तो आप इसको देखिएगा तो ये आपके एकदम वाइट वाइट कलर के रहेंगे, इसके स्किन का जो कलर रहता है वो एकदम सफ़ेद रहता है। और बाकी के भी खिलाड़ी को देख लेंगे आप इंग्लैंड के, जैसे जॉनी बेयरस्टो है, जो रूट है, इयन मॉर्गन है, जो भी प्रेजेंट में है, तो इनको भी देख लेंगे तो उनका भी स्किन जो है एकदम उजला उजला रहता है। तो इससे आपके मन में एक धारणा बनती है कि जितने भी इंग्लैंड के लोग हैं वो सारे क्या हैं, वो सारे के सारे उजले होते हैं। दूसरी बात कर लें हम लोग इंडिया की बात कर लें अपने इंडिया में, तो इंडिया में ये खिलाड़ी है वो आपका नाम है, इसका नाम है हार्दिक पांड्या, है ना। तो ये भी क्रिकेट का एग्जांपल मैं इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि क्रिकेट में आप सभी लोग देखते हैं और क्रिकेट में आप अलग अलग देशों के लोगों को भी यहाँ पर देखते हैं, उससे भी परिचित होते हैं, इसलिए मैं क्रिकेट का यहाँ पर एग्जाम्पल दिया हूँ ताकि आप विभिन्न विभिन्न देशों के लोगों के बारे में जानकारी को इकट्ठा कर सकें, ठीक है। तो यहाँ पर आप पाइए कि हार्दिक पांड्या का जो कलर है वो बेन स्टोक्स की तरह उतना साफ नहीं है, हालांकि ये काला भी नहीं है, तो ये श्यामले हैं। मतलब इससे स्पष्ट होता है कि आप इंडिया में और भी लोगों को देखेंगे जैसे कि रोहित शर्मा है, तो ये सब उतने ज़्यादा गोरे तो नहीं है, जैसे विराट कोहली हैं, तो ये जितने बेन स्टोक्स हैं, लेकिन ये सब गोरे में हैं, तो ये एक इनका एक अलग नाम दे दिया गया है, वो है श्यामला, ठीक है। तीसरे प्रकार के खिलाड़ी हैं वो हमारे वेस्ट इंडीज वेस्ट इंडीज़ के होते हैं, जो क्रिस गेल हैं। इसमें और भी लोग हैं जैसे आंद्रे रसल है, कायरन पोलार्ड है। इन सारे लोगों को आप देखिएगा कि इनका स्किन का जो कलर है एकदम ब्लैक होता है, इतने ज़्यादा ब्लैक होता है, बस ये लोग अपने मुंह खोलते हैं ना तो बस दांत दिखता है, बस इससे पता चलता है कि यहाँ पे मुंह है, नहीं तो पूरा आप देखिएगा एकदम इस तरह से ब्लैक ही है, है ना। तो ये थोड़ा सा मैं ज़्यादा ही बोल दिया, इतना भी ज़्यादा ब्लैक नहीं होते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि आप ये तीनों को देखिएगा तो ये पाइएगा कि एकदम उजला है, ये पाइएगा कि बीच वाले हैं श्यामला है, ये पाइएगा कि एकदम ब्लैक है। ये आपके इंग्लैंड के हैं, ये आपके इंडिया के हैं और ये आपके वेस्ट इंडीज़ के हैं। तो तीनों प्रकार के जो क्षेत्र के आधार पे आप देखिएगा कि लोगों में कितना कैसा परिवर्तन आ रहा है। तो अगर इसके आधार पे हम कह दें कि सभी इंग्लैंड के जो खिलाड़ी होते हैं या फिर जो लोग हैं वह केवल और केवल उजले होंगे, तो ये हमारा क्या हुआ, ये हमारे लिए एक पूर्वाग्रह बन गया। अगर हम कह दें कि पूरे इंडिया के खिलाड़ी या फिर इंडिया के लोग जो है वो श्यामले होते हैं, तो ये क्या हुआ, ये हमारे लिए पूर्वाग्रह है। अगर हम कह दें कि पूरे वेस्ट इंडीज़ के लोग जो है वो काले होते हैं, तो ये क्या है, एक पूर्वाग्रह है। मतलब हम जो पहले से जान रहे हैं किसी भी चीज़, थोड़ा सा अनुभव है, उसके आधार पे हम एक पक्की धारणा बना रहे हैं। देखिए ऐसा ज़रूरी नहीं है कि हमारे इंडिया में जितने भी लोग हैं वो श्यामला ही हैं। बहुत से लोग आपको ऐसे मिल जाएंगे जो पूरा गोरे हैं, बहुत से लोग आपको ऐसे भी मिलेंगे जो काला भी हैं। तो एक धारणा जो बना हुआ है कि इंडिया वाले श्यामला होते हैं, देखिए अधिकांशतः श्यामला होते हैं, ये सही है, लेकिन ऐसा कहना कि सभी लोग सांवले होते हैं ये गलत हो जाएगा, क्योंकि कुछ लोग गोरे भी होते हैं, कुछ लोग हमारा सांवले होते हैं। इंग्लैंड में भी सेम यही बात है कि कुछ उजले तो होते हैं लेकिन कुछ लोग वहाँ भी आपको सांवले मिल जाएंगे, कुछ लोग वहाँ भी आपको ब्लैक मिल जाएंगे। वेस्ट इंडीज़ में आपको पूरे वाइट तो नहीं मिलेंगे, ये चूँकि ये बहुत ही ज़्यादा गर्म प्रदेश वाले जगह है, लेकिन यहाँ पर भी लोग आपको सांवले मिल जाएंगे, ठीक है। तो वहाँ पर आप देख लीजिएगा। तो इस तरह से एक पक्की धारणा जो बन जाती है, ये आपका रूढ़िवादी अवधारणा होती है, ये आपके पूर्वाग्रह होते हैं जो आप अपने पूर्व अनुभव के आधार पर किसी भी चीज़ के बारे में बोल देते हैं, वो आपका सही भी हो सकता है, वो आपका गलत भी हो सकता है। ये चीज़ें मैं यहाँ पर आपको ये कन्फर्म करा दिया हूँ। और मैं आपको आज के इस सेशन में रूढ़िवादी अवधारणा, लिंग के आधार पर जो रूढ़िवादी अवधारणा बनी हुई है, पूर्वाग्रह हैं, जेंडर क्या होती है, इसके बारे में अध्ययन कराया। मुझे उम्मीद है कि यह टॉपिक आपको अच्छे से आज समझ में आ गई होगी। इसी तरह के और भी आप वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल के साथ बने रहिएगा। जैसे कि यहाँ पर एग्जाम्पल में देख लीजिए, एक छोटा सा यहाँ पर बच्चा है, जैसे कि इन तीनों खिलाड़ी को देख करके आप यहाँ पे कहिएगा कि ये देखिए, ये जो है ये बेन स्टोक्स हैं, आ, ये भी इंग्लैंड के कोई हैं, और ये जो है ये हमारे क्रिस गेल हैं, क्योंकि इसका कलर उजला है, इसका कलर उजला है और इसका कलर क्या है कि काला है, मतलब ये क्रिस गेल हैं यानी वेस्ट इंडीज़ के लोग हैं। लेकिन ज़रूरी तो नहीं है, ये हमारे इंडिया वाले भी हो सकते हैं, इंडिया में भी तो ऐसे काले लोग हो सकते हैं ना। इसीलिए ऐसा जो हम लोग एक अवधारणा बना लेते हैं पूर्वाग्रह के आधार पे, वो हमारा सभी जगह शामिल नहीं होते, वो गलत भी हो सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें मैं क्लियर करने के लिए एग्जाम्पल को यहाँ पर दिया था। तो इस तरह से आप पाइएगा कि आज का ये जो सेशन है, आपका ये वीडियो है, ये बहुत ही रोचक और मज़ेदार था और मुझे उम्मीद है कि आप सबों को अच्छे से समझ में भी आ गई होगी। इसी तरह के और भी मज़ेदार वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल के साथ बने रहिएगा। चैनल का नाम है RKRSTUDY CTET POINT को। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए देखते रहिए हमारे channel RKRSTUDY CTET POINT को। धन्यवाद।